हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। और आज का टॉपिक है tyndall प्रभाव, क्लास 12th chemistry NCERT chapter 5 का। प्यारे बच्चों, इस समय चल रहा है जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, नवरात्रि का समय चल रहा है, गले में अत्यंत खराश है, लेकिन फिर भी मैं आपको वीडियो दे रहा हूं। हो सकता है आप बाद में देख रहे होंगे, लेकिन बच्चों आपका कोर्स पीछे ना रह जाए, इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूं कि आपको ये सिलेबस में जो भी आपका टॉपिक है उसे मैं करा दूं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं tyndall प्रभाव। गले में बहुत खराश है बच्चों, लेकिन फिर भी थोड़ा आप समझिएगा, मैं पूरा कोशिश करूंगा कि आपको मैं समझा सकूं। सबसे पहले तो एक यहाँ से ऑब्जेक्टिव बनता है कि कोलाइडी जो तंत्र होते हैं इसका किस प्रकार का एक गुण है, तो एक प्रकार से प्रकाशिक गुण है, याद रखिएगा, ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज। ठीक है, कोलाइडी जो तंत्र होता है इसका कौन सा गुण है, तो प्रकाशिक गुण है। ठीक है, कौन सा गुण है? प्रकाशिक गुण, मतलब प्रकाश के आधार पर इसको हम समझ सकते हैं। यदि प्रकाश नहीं है तो फिर हम tyndall प्रभाव को नहीं समझ सकते। ठीक है, जैसे यहाँ पर प्रकाश स्रोत के लिए हमने एक छोटा सा यहाँ पर देख सकते हैं मोमबत्ती जला दिया है और यहाँ से प्रकाश किरणें जा रही हैं। इसको संघनित करने के लिए, यानी जैसे किरणें फैल रही हैं, ये फैले ना, ये पास पास आ जाए बच्चों, इसलिए हमने यहाँ पर एक लेंस लगा दिया है, संघनित लेंस, ताकि जैसे यहाँ से प्रकाश किरणें जाती तो ये फैल जाता आगे चलकर, यहाँ से प्रकाश किरणें चलती फैल जाता आगे चलकर, लेकिन ये फैल रहा था, ये जो आपका संघनित लेंस है प्रकाश किरणों को एकत्रित करने का काम कर रहा है। ठीक, चलिए, जो हमारा tyndall प्रभाव होता है तो एक प्रकार से प्यारे बच्चों वास्तविक विलयन से यदि हम बात करें तो मुश्किल है। क्यों? क्योंकि वास्तविक विलयन में कोलाइडी कण इतने छोटे होते हैं कि उससे इन प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं हो पाता। प्रकाश का प्रकीर्णन का मतलब क्या होता है? जब प्रकाश किरण किसी कण से टकराती है और वो फैल जाती है, उसे हम कहते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन। समझने की कोशिश करेंगे, जब प्रकाश किरण किसी कण से टकराती है और वो प्यारे बच्चों फैल जाती है तो वो प्रकाश का प्रकीर्णन कहलाती है। जो आपका वास्तविक विलयन होता है उस वास्तविक विलयन में इतने सूक्ष्म कण होते हैं, जैसे मान लीजिए हमारे पास एक विलयन है, तो वास्तविक विलयन में जो कोलाइडी कण है इतने सूक्ष्म होते हैं, पूर्ण रूप से मिले होते हैं, बहुत ही कम है ना, आ, सेंटीमीटर या नैनोमीटर से भी कम की आकार की त्रिज्या होती है तो उन कणों की, तो इतने छोटे आकार के होते हैं कि वो कोल-, कोलाइडी कण जो है प्रकाश के प्रकीर्णन को प्रदर्शित ही नहीं करते, यानी प्रकाश किरणों को नहीं फैला पाते। इसलिए हम वास्तविक विलयन की बात करें तो वास्तविक विलयन में tyndall प्रभाव को नहीं समझा जा सकता। लेकिन वहीं पे हम कोलाइडी कणों की बात करें, कोलाइडी विलयन की बात करें, जो हमारा कोलाइडी विलयन होता है इसमें कोलाइडी कण थोड़ी से बड़े होते हैं, किसकी अपेक्षा बच्चों? वास्तविक विलयन की अपेक्षा। तो इसमें जो जैसे आप सस-, अ, सबसे सस्ता और अच्छा एग्जाम्पल मैं यदि आपसे कहूं तो पानी में यदि आप दूध मिला दो, पानी में यदि आप दूध मिला दो बच्चों, तो जब आप दूध मिला दोगे तो होता क्या है, कि उसके जो छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं दूध के, वो क्रिस्टल के छोटे छोटे कण कहलाएँगे और वो प्रकाश का प्रकीर्णन दर्शाते हैं। मैंने एक्सपेरिमेंट की सहायता से 60 वीडियो के माध्यम से मैं आपको प्रोवाइड कराया था और आज भी प्यारे बच्चों आगे चलकर मैं और भी ऐसे एक्सरसाइज में करा दूँगा। थोड़ा सा गले में खराश है, आवाज निकल नहीं रही, इसलिए आज प्यारे बच्चों फिर भी लेक्चर देना है, समझ रहे हैं। तो जो हमारा कोलाइडी जो आपका विलयन होगा, यानी कोलाइडी जो तंत्र है, उस पर हम टिंडल प्रभाव को समझ सकते हैं। तो यदि टिंडल प्रभाव आता है बच्चों तो सबसे पहले तो आपको डायग्राम बनाना पड़ेगा। ये डायग्राम है और डायग्राम में कुछ भी नहीं है। हमने क्या लिया है, पात्र लिया है। पात्र में हमने कोलाइडी विलयन रख दिया है और कोलाइडी विलयन में प्यारे बच्चों हम प्रकाश किरण को गुजार रहे हैं, सिंपल है। अब प्रकाश किरण आप डायरेक्ट भी गुजार सकते हो, लेकिन संघनित करने के लिए मैंने ऐसा किया है। जैसे मैंने आपको एक्सपेरिमेंट में लेजर किरणों का प्रयोग करके बताया था। लेजर किरणें क्या है, फैलती नहीं है, वो सीधे डायरेक्ट आती है बच्चों, समझ रहे हैं। तो प्रकाश किरण जो है, यहाँ पर हम यदि मोमबत्ती का प्रयोग कर रहे हैं तो यहाँ पर संघनित करने के लिए संघनित लेंस का प्रयोग कर रहे हैं ताकि प्रकाश किरणें फैल ना सके, ठीक है। तो जब हम प्रकाश किरण को किसी जैसे वास्तविक विलयन में हम गुजारते हैं तो वहां पे कोई भी हमें मार्ग दिखाई नहीं देता। ये जो आपको टिंडल शंकु दिख रहा है ना, बिल्कुल नहीं दिखता। कब? जब हम वास्तविक विलयन का प्रयोग करते। लेकिन वहीं पे देखा गया कि जब प्रकाश किरण को किसी कोलाइडी विलयन से गुजारा जाए तो अंदर कुछ आकृति बन जाती है। क्या आकृति बन जाती है, जो कि एक शंकुनुमा, शंकुनुमा होती है। कैसे होती है? शंकुनुमा होती है और लगभग नीले रंग का दिखाई देता है। अच्छा, प्रकाश का जो प्रकीर्णन होता है, आकाश नीले रंग का ही दिखाई देता है, समझ रहे हो, क्योंकि नीला रंग सबसे ज्यादा फैलता है, नीला रंग सबसे ज्यादा फैलता है, सिंपल है। तो नीले रंग का दिखाई देता है, आकाश नीला रंग प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ही दिखाई देता बच्चों, समझ रहे हैं ना। तो यहाँ पे भी यदि शंकुनुमा आकृति प्राप्त होगी जो हल्का नीले रंग का दिखाई देता है और जिसे हम टिंडल शंकु कहते हैं, ठीक है, और इस प्रभाव को हम टिंडल प्रभाव ही कहते हैं, ठीक है। समझ में आया? चलिए अब आपको लिखना क्या है, और कुछ भी नहीं है, मैंने जितना समझा उतना ही लिखना है कि यदि प्रकाश पुंज को कोलाइडी विलयन से गुजारा जाए तो प्रकाश मार्ग में एक चमकते हुए शंकु के रूप में आ, क्या दिखाई देती है, एक शंकु दिखाई देती है। इसका अध्ययन सब, सबसे पहले टिंडल ने किया था। अच्छा, टिंडल ने किया था तभी तो टिंडल प्रभाव रखा गया, टिंडल के नाम पर ही इसकी जो आकृति टिंडल शंकु रख दी गई। इसे टिंडल प्रभाव चमकीले शंकु को टिंडल शंकु कहते हैं। टिंडल ने बताया कि कोलाइडी कण प्रकाश को बिखेर देते हैं, मतलब प्रकाश का प्रकीर्णन होता है, है ना, जिसके कारण वो चमकने लगता है और प्रकाश का यह प्रकीर्णन साधारण प्रकीर्णन से भिन्न होता है। वास्तविक विलयन के कण अति सूक्ष्म आकार के कारण प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं करते। मैंने पहले ही बताया कि यदि मान लीजिए किसी प्रकाश को किसी वास्तविक विलयन से गुजारा जाए तो वहां पर प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होता, बिल्कुल बहुत ही कम होता है, जिसका मार्ग क्या रहता है, आदर्श रहता है। कोलाइडी कण प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करके स्वयं दीप्त हो जाते हैं और फिर अवशोषित करके स्वयं सॉरी फिर अवशोषित प्रकाश छोटी तरंगदैर्ध्य के किरणों के रूप में प्रकीर्णित होने लगता है। मतलब कोई भी कण है प्रकाश किरणों को अवशोषित करता है बच्चों, और फिर वो क्या करता है, उत्सर्जित करेगा, ये सिंपल है, है ना, वहां से निकलेगा तभी तो हमें रंग दिखाई देगा, ये चीज है। अब इतना लंबा चौड़ा लिखने की जरूरत नहीं है, समझ रहे हैं। ये दो नंबर का क्वेश्चन आएगा, तो आप, मैं यदि आपसे कहूं कि मेरे आधार पर लिखो तो कैसे लिखना बच्चों, कि जब किसी प्रकाश किरण को किसी वास्तविक विलयन से गुजारा जाता है तो उसमें किसी भी प्रकार का मार्ग दिखाई नहीं देता, किंतु जब इसी प्रकाश किरण को किसी कोलाइडी विलयन से गुजारा जाता है तो एक विलयन में प्रकाश का हमें क्या दिखाई देता है, एक मार्ग दिखाई देता है जो शंकुनुमा होता है। इसकी खोज टिंडल ने की थी, इस कारण से हम इस प्रभाव को tyndall प्रभाव कहते हैं और इसकी जो आकृति बनती है उसे टिंडल शंकु कहते हैं। और फिर कुछ नहीं करना है, आपको इस डायग्राम को बना देना है। ओके, तो छोटा सा वीडियो बना है, लेकिन वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा और ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। गले में खराश बहुत था, लेकिन कोशिश किया कि आपको बच्चों समझा सकूं, और ऐसे वीडियो पाने के लिए प्लीज हमारे चैनल पर आप जुड़े रहें और जो भी आप, आपके सीनियर हो, जूनियर हो, जरूर एक बार थोड़ा सा शेयर करें ताकि उनको भी हेल्प हो सके। जय हिंद, वंदे मातरम।